तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का इंग्लिश का first chapter the jamun tree का क्वेश्चन आंसर जो है हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। सो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास। Describe the jamun tree in at least five sentences. हमें क्या करना है, जो भी हमने चैप्टर पढ़ा है द जामुन ट्री के बारे में, उसके हिसाब से हमको क्या करना है, हमें जो है वो जामुन ट्री के बारे में जो है पांच सेंटेंसेस जो है लिखने कि जामुन ट्री कैसा था, कितना बड़ा था, क्या था, आपको पांच कैरेक्टरिस्टिक्स जो है उसके लिखने हैं। सो लिखते हैं, देखो पहला क्या है, jamun tree was tall and stately tree. वो जो जामुन ट्री था वो क्या था, बहुत लंबा था और बहुत ही शानदार पेड़ था, ठीक है। उसके बाद है it had dark green leaves, उसके जो पत्ते थे वो क्या थे, काफी ज्यादा हरे थे। And twirling branches that, that clawed into the sky, और घुमावदार डालियां थी जिसके कारण से ऐसा लग रहा था कि वो आकाश को क्या है, पकड़ रही हैं करके। थर्ड है it was a source of joy to the children, बच्चों के खेल का वो क्या था, एक सोर्स था। The children took rest under its shades during the sweltering summer months, गर्मियों के समय में बच्चे क्या करते थे, जब थक जाते थे तो वहां पर वो आराम करते थे। It gives syrup jamuns to all, और ये क्या करता था, सबको जो है बहुत अच्छा जामुन का फल जो है देता था, बहुत रसीला जो है देता था। तो ये पांच पॉइंट जो है आप क्या कर सकते हो, उसके याद रख सकते हो। अगला है what are the options Ricky, Jonak, Monpi and Tinky thought for getting wood for Mejhi. वो जब मेझी बनाना चाहते थे तो मेझी बनाने के लिए जो है उनके पास जो है क्या-क्या ऑप्शन थे, क्या-क्या सोच रहे थे उन लोग। They thought that their father might buy some firewood for Mejhi. वो ये सोच रहे थे कि उनके पिताजी क्या करेंगे, उनके लिए जो है क्या कर देंगे, लकड़ी जो है ला देंगे जिससे वो क्या कर सके, मेझी बना सके। Ricky said that they could chop down some of the biggest branches of the jamun tree. तभी रिक्की बोलता है कि क्यों ना हम लोग जामुन के जो पेड़ है उसके बड़े-बड़े टहनियों को हम लोग क्या करें, काट लें, ब्रांचेस को काट लें और काट कर हम लोग क्या करेंगे, मेझी बनाएंगे, ठीक है। Their mother told them to go to the wood and pick up twigs and stick that had fallen on the ground. फिर उसकी जो मदर हैं वो क्या बोलती हैं, जब वो कोलकाता घूमने के लिए जाती है, अपनी मम्मी के पास तबीयत खराब हो गया तो अपनी मम्मी के पास जाती है ना, तब उसकी मम्मी क्या बोल के गई रहती है कि तुम लोगों के पास अगर पढ़ाई लिखाई के बाद अगर समय मिल जाएगा तो तुम लोग क्या करना, जंगल जाना और वहां से लकड़ी जो पेड़ के जो गिरे होंगे उसको उठाकर जो है क्या करना, ले आना करके। तो ये सारे थॉट्स जो है उस समय उनके दिमाग में, उनके आसपास जो है चल रहा था। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग।
नेक्स्ट है what change Ricky's enthusiasm for cutting the jamun tree. जब जामुन के ट्री को काटने के लिए रिक्की पेड़ पर चढ़ा था तो फिर वो क्या होता है, उस पेड़ को जो है नहीं काटता है। उसके ना काटने के पीछे का रीजन क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। So when Ricky and Jonak saw that there was the nest of hawk, kite and an enormous beehive, they changed their idea to cut down the tree. जब जोनाक और रिकी पेड़ पर चढ़े होते हैं तो वहां पर वो देखते हैं कि वहां पर बाज का, चील का क्या है, घोंसला है, एक मधुमक्खी का छत्ता है, एक गिलहरी जो है उसमें होल करके वहां पर रहती है। तो ये सब चीज को देखकर रिकी और जोनाक डिसाइड करते हैं कि हम लोग जामुन के ट्री को जो है कट नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन है देखो यहाँ पे, what are the good things they had been getting from the jamun tree. Jamun tree से उनको क्या-क्या अच्छा चीजें जो है देखने को मिला, मतलब अच्छा चीजें क्या-क्या उनको मिलती थी या प्राप्त होती थी। The good things they had been getting from jamun tree are follows. उनको ये सब चीजें मिलती थी। फर्स्ट है they get ripe jamun to eat, मतलब रसीला जो है बहुत अच्छा जो है पका हुआ उनको एक तो जामुन मिलता था पहला। Neighbourhood children come tree to eat jamun and play under its shades. जो पड़ोस के जो बच्चे होते थे वो भी क्या करते थे, जामुन को खाने के लिए आते थे और पेड़ के नीचे क्या करते थे, वो खेलते थे। The syrup sweetness of the jamun invited visitors. साथ ही साथ वो जामुन का फल इतना रसीला था कि वहां से गुजरने वाले जो विजिटर्स जो होते थे उनको भी ये क्या करते थे, खाने के लिए जो है आ, मतलब आकर्षित करते थे। Squirrels come regularly to nibble at the fruits. और उसके अलावा जो वहां पर गिलहरी वगैरह जो होती थी, जो बांस के झाड़ी पर रहती थी, वो क्या करते थे, उसको फलों को कुतरने के लिए जो डेली आते थे। नेक्स्ट है ants arrived under the tree to carry off the fruits with with had fallen on the ground. इसके अलावा जो चींटियां होती थी वो क्या करती थी, जो जमीन पर गिरे हुए जो जामुन के फल होते थे उसको खाने के लिए जो है वो क्या करते थे, आते थे। तो इस तरीके से जामुन का ट्री जो है सबके लिए क्या था, बहुत ही ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट था। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, थोड़ा ज्यादा आगे आगे। हाँ अगला क्वेश्चन है देखो पांचवें नंबर का, Why did Ricky, Jonak, Monpi and Tinky want to have a big mejhi? वो बड़ा मेझी बनाना क्यों चाहते थे? So answer is they wanted to build a champion mejhi that year. वो अब क्या चाहते थे, चैंपियन मेझी जो है बनाना चाहते थे, इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, What arrangements did the children make for the birds that visited the jamun tree? Jamun tree पर जो जो चिड़िया जो होते थे जब वो आते थे तो उनके लिए बच्चों ने जो है लास्ट में क्या किया? सो आपको याद होगा कि रिकी और जोनाक ने क्या किया, उनके लिए जो है बाथ बनाया। Ricky and Jonak built a bird bath and their sister Monpi and Tinky filled it water. Ricky और जोनाक ने क्या किया, उनके बात करने के लिए जो है जगह बनाया और उस पर जो है पानी भरने का काम किसने किया, मोनपी और टिंकी ने किया। The birds enjoyed splashing about in the cool water. जब ठंडा पानी वहां पर आया तो पक्षियों वहां पर आकर क्या करती थी, पानी का छींटा मारकर जो है वो आनंद जो है लेती थी।
अगला है question number seven, do you think it is good to cut a tree for sake of a festival? Give reason for your opinion. आपको क्या लगता है कि किसी त्योहार के लिए पेड़ को काटना अच्छा है या बुरा है, ये आपको जो है बताना है, ठीक है। सो ऑब्वियस सी बात है, ये जो है अच्छी बात नहीं है। देखते हैं। I think that is not good to cut a tree for the sake of festival. Trees are very useful to us. वो हमारे लिए क्या होते हैं, बहुत ज्यादा यूजफुल होते हैं। They gives us cool and refreshing shade. वो क्या करते हैं, ठंडा, हमें क्या करते हैं, ठंडा और क्या करते हैं, फ्रेश जो है छाया देते हैं, जहां पर हम लोग आराम कर सकें। They give us fruit to eat and firewood to burn. वो हमें क्या करते हैं, खाने के लिए फ्रूट देते हैं, इसके अलावा लकड़ियां देते हैं जिसको हम लोग जलाकर खाना बना सकते हैं। We built houses and furniture with the wood of the trees. और उसी के फर्नीचर से हम लोग क्या करते हैं, घर बना सकते हैं, फर्नीचर बना सकते हैं। They support the life of living things. वो लिविंग थिंग्स के लाइफ को सपोर्ट करते हैं, ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करते हैं। Tree and plant supply us to the two most important necessities of the life, namely oxygen and food. इसके अलावा जो पेड़ जो होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हमको प्रोवाइड करते हैं, और वो क्या चीज है, ऑक्सीजन और फूड जो है हमको ये प्रोवाइड करते हैं। दैट्स वाई जो है हमको इसको काटना नहीं चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कुछ प्रोजेक्ट वर्क से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, देखो यहाँ पर आप इसको भी लिख सकते हो, जैसे give reason for not cutting a tree, वही आंसर आप फिर से यहां पर लिख सकते हो कि क्यों हमें नहीं काटना चाहिए, वही तो क्वेश्चन है ना। उसके बाद है give reasons why trees are cut, आपको बताना है कि पेड़ को जो है क्यों काटना चाहिए, ठीक है। Some trees like subabul and the eucalyptus are specially grown to be cut so that older trees can be saved. यहां पर दो पेड़ है, यूकेलिप्टस और सुबुल, ये दोनों पेड़ को इसीलिए लगाया जाता है ताकि इनको बड़ा करके क्या किया जा सके, काटा जा सके, ताकि पुराने जो पेड़ है वो कैसा रहे, सुरक्षित रहे करके। Do you think the trees that do not give fruits should be cut? क्या आपको लगता है कि जो पौधे जो हो या जो वृक्ष जो होते हैं फल नहीं देते हैं उनको काट देना चाहिए? आंसर है नहीं, उनको नहीं काटना चाहिए, क्योंकि वो हमें ऑक्सीजन देते हैं, छाया देते हैं, तो सिर्फ फूल, अ, फ-, फल नहीं देते हैं इसका मतलब ये नहीं कि हमें उसको काट देना चाहिए, ठीक है। Do human beings alone have right over the trees? क्या आपको लगता है कि सिर्फ जो है पेड़ पौधे पर जो है सिर्फ मनुष्यों का अधिकार है? तो बिल्कुल गलत बात है, सिर्फ पेड़ पौधे पर जो है मनुष्यों का जो है अधिकार नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो पक्षियां हैं, जो छोटे-छोटे गिलहरी हैं, जो भी हैं जो उस पर डिपेंडेंट होते हैं, उन सब का जो है राइट जो है वहां पर होना चाहिए, ठीक है। सो इसका आंसर आप यहां पर देख सकते हो, no human being alone have no rights over trees, all the living beings have equal rights over the trees. सबको बराबर राइट्स मिलना चाहिए। Trees provided everything what we require. Trees हमें, हमें सब कुछ देता है जो हम, हमें जरूरत पड़ती है। Trees support the life of everyone, without its life is impossible. इसके बिना हमारी जो लाइफ है वो क्या है, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आपको बात समझ में आ गया होगा। ये सारे क्वेश्चन आंसर है हमारे। मिलते हैं अगले वीडियो में, जहां पर हम लोग जो अगला जो चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर का जो सेकंड सेक्शन है जिसका नाम है reading be beautiful blue planet, इसके बारे में जो है हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।